योगेश लालपुर मेवात गौशाला प्रमुख ने भी बयान दिया। उन्होंने ये कहा कि सुबह 11 बजे तक तय समय पर यात्रा निकलेगी। साधु संत नल्हड़ महादेव मंदिर में जलाभिषेक करेंगे।
नल्लड़ मंदिर पर 11 बजे पहुंचकर वहां जलाभिषेक करेगा। उसके बाद संत समाज की टीम उनके साथ और भी हो सकता है 10 20 50 आदमी 100 आदमी जो भी होंगे वो फिरोजपुर झिरका और सिंगार मंदिर तक जाएंगे। और उन संतों में कौन-कौन कितने बड़े-बड़े संत आ रहे हैं, ये सुबह 11 बजे सब चीज़ नल्लड़ मंदिर पर क्लियर हो पाएगी। हमें बहुत सारी चीज़ें देखनी है। हमने पहले जब पंचायत जोड़ी तब भी ये कहा था कि हम कानून हाथ में नहीं ले सकते, जैसे प्रशासन जिस तरह की जैसी अनुमति करेगा हम उसी तरह प्रशासन के साथ मिल के काम करेंगे। पंचायत की परमिशन जब मिली थी हमने जब भी यही कहा था कि कोई भी वायलेंस, कोई भी झगड़ा हम किसी हालत में दोबारा नहीं होने देंगे। और मैं फिर एक बार कह रहा हूँ कि प्रशासन की अनुमति के साथ ही काम करेंगे। प्रशासन का सहयोग हमारे साथ रहेगा और हमारा सहयोग प्रशासन के साथ रहेगा।
प्रशासन की अनुमति की बात कह रहे हैं, हालांकि मुख्यमंत्री से लेकर जो प्रशासनिक अधिकारी हैं उन्होंने इस यात्रा की इजाजत नहीं दी है। मेरे सहयोगी शोएब रजा इस वक्त नूंह से हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सीधे शोएब का रुख कर लेते हैं। शोएब, वहां किस तरह की तस्वीरें हैं? सुबह से हम खबरों में और तस्वीरों में बता रहे हैं, दिखा रहे हैं कि कैसे पूरे नूंह को छावनी में तब्दील कर दिया है, लेकिन वीएचपी अड़ा हुआ है कि वो 11 बजे ठीक यात्रा निकालेगा, तो ऐसे में उसे देखते हुए क्या एहतियात एहतियातन तैयारियां की गई हैं?
देखिए ज्योत्सना, कोई कुछ भी कहे, कोई भी संगठन, लेकिन जो अगर ज़मीन की बात करते हैं, ग्राउंड की बात करते हैं, तो नज़र यही आ रहा है कि पूरा नूंह, सिर्फ हम ज़िला मुख्यालय जहां पर इस वक्त खड़े हैं यहाँ नहीं, बल्कि पूरे नूंह ज़िले की अगर बात करते हैं, जितने भी इस ज़िले से जुड़ने वाले दूसरे ज़िले हैं या राजस्थान का जो बॉर्डर है, तमाम जगहों पर इतनी ज़्यादा कड़ी सुरक्षा है कि कोई भी गाड़ी पुलिस की निगरानी के बगैर आगे नहीं बढ़ पा रही।
हम्म
यहाँ तक कि चाहे मीडिया हो, कोई भी हो, पूरी तरह से चेकिंग हो रही है और ये कोशिश की जा रही है पुलिस की तरफ से कि हर तरह से संतुष्टि कर ली जाए, कोई भी शख्स बगैर कोई अगर नूंह का नहीं है तो वो एंट्री ना कर पाए। सीधे तौर पर सभी जो बॉर्डर्स है उनको सील कर दिया गया है। और नूंह जिला मुख्यालय की बात करें तो हर चौक चौराहे पर आप
रज, शोएब रजा, ये तस्वीरें हम देख रहे हैं, पूरी सड़क पर सन्नाटा पसरा हुआ है, ये रेड लाइट एरिया है और अगर बैरिकेड्स के साथ कोई नजर आ रहा है तो वो सिर्फ पुलिस वाले हैं। इन तस्वीरों को दिखाइए और पूरे नूंह इलाके में कैसी स्थिति है वो तस्वीरों के जरिए दिखाइए।
बिल्कुल, ये तस्वीरें आप खुद देखिए कि आपको सिर्फ पुलिस के जो वाहन है वो नजर आएंगे। और ये दिल्ली से अलवर को, गुरुग्राम से जो अलवर की तरफ जाने वाली जो मुख्य सड़क है वो ये है। आपको सन्नाटा इस पे नजर आएगा। एक दो जो गाड़ियां हैं वो प्रशासन की गाड़ी होगी या फिर जो पुलिस है वही आपको जाते हुए यहाँ से या आते हुए दिखाई देगा। इसी तरह के हालात हैं। और जिस तरह से हमने पिछले 2-3 दिनों में नूंह में देखा है, जब से ऐलान हुआ है कि 28 तारीख को यात्रा निकलेगी, वीएचपी ज़रूर कह रही है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि यात्रा की शक्ल में कोई भी आ, जो चीज़ें हैं वो आज होने वाली है। जिस तरह से मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की तरफ से ऐलान किया गया कि आ, कुछ लोग जाकर जलाभिषेक ज़रूर करें अपने अपने मंदिरों में, तो वो तो चीज़ें होगी, लेकिन जिस तरह से यात्रा, ब्रजमंडल यात्रा की बात जो कही जा रही है कि शिव जो मंदिर है नल्लड़ का, जहां पर यात्रा खंडित हुई थी, वहां से होते हुए फिर आगे की तरफ बड़कली चौक और फिरोजपुर झिरका तक कोई यात्रा की शक्ल में होगी, इस तरह की गुंजाइश बहुत कम नज़र इसलिए आ रही है क्योंकि हालात पुलिस ने हर चौक चौराहे पर कोई एंट्री किसी को नहीं होने दे रही है।
जी।
बाहर से कोई भी शख्स अंदर आएगा, ये थोड़ा मुश्किल लग रहा है जिस तरह के हालात है। पिछली बार हमने देखा था कि 31 तारीख को बहुत बड़ी तादाद में फरीदाबाद, गुड़गांव, यहाँ तक कि यूपी और दूसरी जगहों से, हरियाणा के इलाकों से जो यात्रा में शामिल होने के लिए लोग पहुंचे थे, लेकिन आज ऐसा बेहद मुश्किल लग रहा है।
हम्म। चलिए शोएब, नजर बनाए रखिएगा, आज पूरे दिन इस खबर पर नजर रहेगी।
इस तरह की कोई गुंजाइश यहाँ पर।
फिलहाल आपका बहुत शुक्रिया।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।